यूपी में न्याय यात्रा के दौरान राहुल गांधी आज सुल्तानपुर कोर्ट में पेश होंगे। 2018 के एक मानहानि मामले में MP/MLA कोर्ट में पेशी होगी। राहुल पर अमित शाह पर आपत्तिजनक टिप्पणी का आरोप है। इसको लेकर 2018 में मानहानि का केस दर्ज हुआ था।
कांग्रेस सांसद राहुल गांधी आज सुल्तानपुर की MP/MLA कोर्ट में पेश होंगे। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी के मामले में राहुल गांधी मानहानि मुकदमे का सामना कर रहे हैं। दरअसल ये पूरा मामला 2018 का है। राहुल गांधी पर बेंगलुरु में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी का आरोप है। उस समय bjp के जिला उपाध्यक्ष विजय मिश्रा ने राहुल गांधी के खिलाफ मानहानि का मुकदमा दर्ज किया था। इसी मामले में सुल्तानगंज की कोर्ट ने राहुल गांधी को समन जारी किया था। पिछली पेशी 18 जनवरी को हुई थी, जिसमें पहली बार राहुल गांधी की ओर से उनके वकील कोर्ट में पेश हुए थे और राहुल गांधी के भारत जोड़ो न्याय यात्रा में बिजी होने का हवाला दिया था। राहुल गांधी की अगुवाई में भारत जोड़ो न्याय यात्रा फिलहाल उत्तर प्रदेश में है। आज कुछ घंटों के लिए इस यात्रा पर विराम लग जाएगा। यात्रा को छोड़कर राहुल गांधी मानहानि मामले में कोर्ट में पेश होंगे। अगर राहुल गांधी के खिलाफ पर्याप्त सबूत मिले तो उन्हें अधिकतम दो साल की सजा हो सकती है।